श्री राधे राधे। भक्तों, प्रारब्ध का भोग भोगने के लिए ही शरीर ये प्राप्त होता है। एक कारण तो ये होता है, सुख और दुख भोगना उसको, जो भी प्रारब्ध उसका है। दूसरा मुख्य उद्देश्य होता है इस शरीर के द्वारा मंगलमय भगवत भक्ति की साधना कर लेना, क्योंकि ये बहुत सीमित समय के लिए प्राप्त होता है और उसके बाद ये मौका हाथ से चला जाता है। प्रारब्ध का भोग तो अपने आप भोगता है जीव, लेकिन ये साधना तो करनी पड़ती है, इसके लिए बहुत सावधानी से लगना पड़ता है। बस ये समझदारी की बात खास होती है कि जब प्रारब्ध भोगने का टाइम आता है तब वो अपने को संभाल सके। जो व्यक्ति सत्संगहीन होता है वो खराब प्रारब्ध आने पर बहुत ज़्यादा विचलित हो जाता है। कई लोग तो भगवान को बहुत गलत बोलने लग जाते हैं खराब प्रारब्ध अर्थात दुख के दिन आने पर। लेकिन वहीं यदि भगवत भक्ति अर्थात सत्संग के द्वारा विवेक की प्राप्ति हुई है तो विवेक रूपी भगवत भक्ति जो है, जो सत्संग के द्वारा प्राप्त हुई है, उसी के द्वारा अपने को संभाल करके खराब प्रारब्ध भोगते हुए भी व्यक्ति साधक बन जाता है और धीरे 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 वैराग्यवान होकर के प्रभु के चरणों में पूर्ण रूप से अनुरक्त हो जाता है। ऐसी ही थी माता भक्तिमती कुंवर रानी। ये कुंवर रानी श्री वृंदावन धाम में रहती थी और जिन दिनों वो कुंवर रानी श्री वृंदावन धाम में रहती थी, वो आजकल की सुविधाओं वाला वृंदावन नहीं था। बड़ा तपोमय जीवन जीना पड़ता था। और जो वृंदावन में आते थे उन दिनों ये सोच करके आते थे कि अब मैंने जो मन में भक्ति करने का तय किया है तो श्री वृंदावन धाम जो भगवान का महान पवित्र धाम है, उसमें भजन की पूर्ण रूप से तत्परता लाने के लिए हमको सुखों का त्याग करना पड़ेगा। और एक तपस्वी भक्त की जीवन शैली को अपनाना पड़ेगा। तो कुंवर रानी का जीवन भक्ति का ही था भक्तों, महान तपस्या का और भक्ति का जीवन था। और वृंदावन में परम विरक्त सन्यासिनी की तरह से वो रहती थी, कठोर तपस्या करती थी, भजन में जीवन व्यतीत करती थी। और किस किस प्रकार से वृंदावन में धाम में आई, पहले हम आप वो श्रवण करते हैं। श्री वृंदावन धाम में आने के पहले जब वो अपने ससुराल में थी तो सावंत सिंह नाम के उनके पतिदेव बहुत ही सुशील, धर्मपरायण तथा साधु स्वभाव के थे। उनके मन में बड़ा संतोष था। लेकिन ठाकुर जी की लीला और प्रारब्ध की लीला ये बड़ी ही समझ लो एक विचित्र पहेली होती है। कुछ पता ही नहीं रहता उसका कि आगे क्या होना और सब घटना घटती जाती है। कुंवर रानी राजपूत माता पिता की एकमात्र लड़ाई संतान थी। बहुत संभ्रांत परिवार, धनवान परिवार में जन्म हुआ था, संपन्न घर था। माता पिता भी साधु स्वभाव के थे, भक्त थे और एक ही शायद उनके मात्र एक संतान थी, ये संतान थी यही कुंवर रानी। तो बड़ा स्नेह सौहार्दपूर्ण इनका जीवन था। बचपन में खूब माता पिता का लाड़ प्यार पाई थी और माता पिता भी भक्त थे और ये तो उनसे बहुत आगे निकली। वो भगवान के सौंदर्य माधुर्य स्वरूप का ध्यान किया करती थी। बचपन में ही प्रभु का सौंदर्य वाला माधुर्य वाला रूप ध्यान करती थी वो, और नाम कीर्तन करती, आंखों से आंसू गिरती थी, इतना भाव था। चौदह वर्ष की उम्र में उनका विवाह भी हो गया था। कुंवर रानी विदा होकर ससुराल जब गई तो विधाता का विचित्र विधान भक्तों, उसके थोड़े ही दिन बाद उनके माता पिता हैजा की बीमारी में मर गए। और ससुराल में ये बात उनको मालूम नहीं थी, तो वो तो मायके में जाने वाली थी। बस उसी समय कोई आ करके उनको मायके से आकर के ससुराल में बात बता दिया। अब माँ बाप के मरण का समाचार सुनकर कुंवर रानी तो स्तब्ध रह गई। अब वहां जाने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि वो अकेली संतान थी उनकी। लेकिन थोड़ा दुख तो हुआ ही, भले ही सत्संगी थी। हाँ, अपने दुख को उन्होंने सत्संग के स्वभाव के प्रभाव के द्वारा जरूर रोक लिया। बड़ी जल्दी अपने को रोक लिया उन्होंने और उस दुख को सहन कर गई वो। लेकिन जब ससुराल में वो अब पति सेवा, सास ससुर की सेवा ये सब करती रही, तो क्या प्रारब्ध की लीला, भगवान की लीला कैसी थी कि धर्मात्मा पति सुशील धर्मपरायण साधु स्वभाव के, उनको सर्प ने डस लिया। सर्प के डसने से उनकी मृत्यु हो गई पति देव की। अब घर में रह गए बूढ़े सास ससुर और विधवा कुंवर रानी। और आप विधवा कहलाई जा रही हैं, लेकिन उम्र थी चौदह वर्ष केवल। चौदह वर्ष की उम्र में विधवा भी हो चुकी थी। और महाराज इस संकट में एक बार तो बड़ी घबराई कि अब तो केवल सास ससुर और मैं, तीन ही लोग, पति मर गए, माता पिता मर गए। फिर भी उन्होंने बचपन में जो धार्मिक पुस्तकें पढ़ी थी, सुनी थी, माता पिता के साथ कीर्तन भजन ध्यान पूजा उपदेश प्राप्त किया था, उसी के सहारे अपने को संभाला। और जो उनकी पॉजिटिव थिंकिंग थी, सकारात्मक चिंतन, उसी के द्वारा वो भगवान की कृपा को देखने की कोशिश करने लगी और भगवान की कृपा का उनको अनुभव होने लग गया। उन्होंने समझ लिया मनुष्य जीवन का परम और चरम लक्ष्य भगवत प्राप्ति है। स्त्री हो चाहे पुरुष हो, कोई भी हो, भगवान की भजन के लिए ही ये आयु, ये धन, ये जीवन, सुविधाएं सब प्राप्त हैं। धन के द्वारा, सुविधाओं के द्वारा सेवा करनी चाहिए और अपने मन तन इस आयु को भगवान की भक्ति में लगाना चाहिए। महाराज बहुत ही सावधानी के साथ उन्होंने मन ही मन कहा, मुझे यदि भोग जीवन में ही रहना पड़ता तो पता नहीं आगे चलकर मेरी क्या दशा होती। अब सोचो भक्तों, कितना बढ़िया चिंतन था इनका। अब कुंवर रानी सोच रही जो विधवा हो चुकी हैं, पति भी नहीं है, माँ बाप नहीं है, वो सोच रहे हैं कि बच्चे होते तो उनमें मोह होता, मर जाते दुख होता, कामना का विस्तार होता, चित्त मोह जाल में फंस जाता, दिन रात नाना प्रकार की चिंता ज्वाला में जलना पड़ता, ये सब सोच रही हैं। फिर उन्होंने यही सोचा कि भगवान ने बड़ी कृपा की, भगवान की मुझ पर बहुत बड़ी कृपा है, जो उन्होंने मुझको अनायास और बिना ही मांगे जीवन को सफल बनाने का सुअवसर दे दिया है। कुंवर रानी का चिंतन कितना अच्छा था। वो विचार कर रही हैं कि मनुष्य भ्रम से ही मान लेता है कि भगवान ने अमुक काम बड़ा बुरा किया। वास्तव में ऐसी बात नहीं है। मंगलमय भगवान जो कुछ भी करते हैं हमारे मंगल के लिए ही करते हैं। यह हम नासमझी के कारण दुख मानने लगते हैं, लेकिन ठाकुर जी की कृपा ही कृपा करते हैं। फोड़ा होने पर तो उसको चीर देना पड़ता है, नीम का कड़वा क्वाथ भी पीना पड़ता है बीमारी बुखार होने पर। ऐसे ही कपड़ा पुराना एवं गंदा हो जाने पर उसे उतारना और नया पहनना पड़ता है। ये संसार का नियम है, जो आया है सो जाएगा। यहाँ रहने के लिए तो कोई आया नहीं है। और रोने कराने की भयानक लीला के अंदर वो मधुर हंसी हंस रहे हैं ठाकुर जी कि ना माल नालायक ना समझ, अब तेरे भी दिन थोड़े रह गए, इसलिए अपने लिए सोच ले। महाराज फिर हंसने लग जाती कभी कभी, भगवान ने मेरे ऊपर कितनी कृपा की है, उन्होंने मेरी बुद्धि को ठीक रखा जिससे मैं समझ रही हूँ असलियत को, नहीं तो मैं रो रो कर पागल हो जाती। प्रभु ने कितनी समझ दी है मुझको कि मैं अब बची हुई आयु को भगवान के भजन में लगा दूंगी और कुछ नहीं मुझे करना, भजन करना है। सारी सुविधाएं तो प्रभु ने पहले से ही दे रखी हैं। प्रभु का चिंतन करूंगी, उन्हीं का नाम रटूंगी और वृद्ध सास ससुर के रूप में उन्हीं के दर्शन करूंगी भगवान का। और भगवान का भजन ही तो मानव जीवन का प्रधान धर्म है। और जिसके जीवन में भजन नहीं वो तो मनुष्य केवल कहलाने को है, वो पशु जैसा ही होता है। दिन रात प्रभु का स्मरण करना, दिन रात की प्रत्येक चेष्टा में भगवान को याद करना, उन्हीं को देखना, ऐसा सावधानी पूर्वक उन्होंने जीवन जिया कि इतने पहाड़ जैसे दुख, माता पिता की मृत्यु, अकेली संतान थी, पति की मृत्यु, वो सब झेल गई और सबके बाद उनको ऐसा लगा कि भगवान ने कृपा की है, भक्ति करने के लिए मुझे जीवन दिया है।
आगे बच्चे कच्चे का संकट जो होना था वो सबसे मुक्ति प्रभु ने दे दी है। भगवान चाहते मैं पूर्ण रूप से भजन में लग जाऊं। लग गई वो भजन में। एक दिन वो खूब प्रेम विभोर होकर आंखों में प्रेम के आंसू ले हुए भजन कर रही थी। फिर सोच रही है, कन्हैया तुम्हारी कृपा से तुम्हारी लीला सुनने पर मेरे आंखों में आंसू आ जाती है प्रभु। अब मेरे समझ में आ रहा है कि जो रामायण में लिखा हुआ है, उमा सुनहु ते लोग अभागी, हरि तज होई विषय अनुरागी, वो बिल्कुल सच लिखा है। जो भगवान को छोड़कर विषयों में अनुराग करते हैं वे ही वस्तुतः अभागे हैं। कुंवर रानी स्वभाव पने से सर्वथा छूट चुकी थी और वो बहुत सावधानी पूर्वक भजन कीर्तन गाती, प्रभु का ध्यान करती, भक्तों की लीला सुनती, भगवान की लीला सुनती और अपने वृद्ध सास ससुर की सेवा भगवत भाव से करती थी। ऐसा उनको लगता था कि ठाकुर जी ने ये सेवा कार्य मुझको प्रदान किया, वही इस रूप में मुझसे सेवा ले रहे हैं। ये जब कुंवर रानी की उम्र छोटी थी, लेकिन छोटी उम्र होने पर भी उसकी सच्ची भक्ति भावना का प्रताप इतना बढ़ा, इतना बढ़ा उनकी भक्ति भावना का प्रताप कि आसपास के लोग ही नहीं, गांव भर के नर नारी उसके परम पवित्र तथा परम तेजस्वी जीवन से प्रभावित होकर भगवान की ओर लग गए। वो उस गांव के लोगों के लिए मानो भवसागर से तारने वाली जहाज बन गई। कुंवर रानी की तपस्यामयी अद्भुत जीवन शैली देख देख करके लोग धन्य होने लगे कि ये अभी थोड़ी उम्र की लड़की है, समाज ने इसको विधवा बता दिया है, लेकिन ये तो पूरी योगिनी हो गई। ये तो भगवान की भक्ति में डूब करके कन्हैया की लीला देखते हुए, उनकी भक्ति करते हुए और सास ससुर की सेवा भगवत भाव से करती है। स्वयं उसके सास ससुर भी आशीर्वाद देते थे। इतना महान जीवन हो गया था। गांव के लोग दर्शन करने आने लगे। उसकी जीवनचर्या बड़ी ही पवित्र और आदर्श थी। उसने नमक और मीठा खाना छोड़ दिया, सदा सादा भोजन, सादे सफेद कपड़े पहनती। और महाराज अभी युवती थी वो, उसने सिर के केश मुड़वा दिए, आभूषणों का त्याग कर दिया, तुलसी की माला गले में पहन ली, मस्तक पर गोपी चंदन का तिलक लगाती, रात को काठ की चौकी पर घास की चटाई बिछा करके सोती, जाड़े के दिनों में एक कंबल बिछाती और एक ओढ़ती, रात्रि को केवल चार घंटे सोती, दिन में बिल्कुल नहीं। प्रातःकाल सूर्योदय से बहुत पहले उठ करके स्नान आदि से निवृत्त होकर के सास ससुर की सास ससुर की सेवा में लग जाती और सास ससुर बहुत प्रसन्न होते उसके ऊपर। वो कहते थे कि मेरा बेटा भी ऐसी सेवा नहीं कर सकता था जितना ये बहू करती है। ये बहू क्या है, ये तो भगवान की कोई भक्त है, संत है। भगवान ने ही मुझको ये बहू रूपी संत दिया है, ये हमारा उद्धार करने के लिए आई है। और सास ससुर प्रेम विभोर होकर आशीर्वाद देते और कहते हमारा उद्धार करने के लिए आई है। मुंह से सदा भगवान का नामोच्चारण होता रहता, मन में सदा भगवान की मधुर छवि का दर्शन करती रहती, गीता, रामायण और भागवत का पाठ करती, भगवान की छवि का ध्यान करती, मनन करती, लीला का चिंतन करती, श्रवण करती, भक्त और भगवान की चरित्रों की कथाओं का श्रवण करती। दिन में अधिकांश समय मौन रहती, किसी से फालतू एक शब्द भी नहीं बोलती थी। निर्धारित समय पर सास ससुर को प्रतिदिन श्रीमद् भागवत स्वयं पढ़ के सुनाती, रामायण की कथा और भगवान के भक्तों की कथा सुनाती, गीता सुनाती, उनके अर्थ को समझाती। उसके सत्संग में गांव के लोग भी आने लगे और बहुत श्रद्धा भाव से गांव के लोग आकर के बैठते, कोई बोलता नहीं, केवल श्रवण करता। और जो वहां से सुख शांति प्रदान करने वाले अत्यंत पवित्र चरित्र, मधुर अमृतकण लेकर के लौटते, वे कहते धन्य है यह कुंवर रानी तो कोई पूर्व जन्म की महात्मा है। जैसा उसका उपदेश होता वैसा ही उसका जीवन भी था। तपस्या, विनय, प्रेम, संतोष, भगवत भक्ति, विरक्ति एवं दैवी संपत्ति, ये सब मानो उसमें मूर्तिमान होकर रहते थे।
और उसे देखते ही देखने वालों के मन में पवित्र भाव, मातृभाव तथा भगवत भाव उदय होता था। सहज ही लोग हाथ जोड़ लेते थे और सिर झुकाकर उसको प्रणाम करते थे। भक्तों, जो कुंवर रानी के सत्संग में आता, वह अपने आप सिर झुका करके कुंवर रानी को प्रणाम करता। कोई भी संकेत नहीं करता कि आप प्रणाम करिए। इतना अद्भुत भक्तिमय स्वरूप था कि उसको देखते ही सिर झुक जाता था लोगों का। घर में कुआं था। पुराने जमाने में लोग घर में कुआं खोदते थे। बड़े घर होते थे तो छोटे घरों में नहीं होते थे कुएं, बड़े घरों के एक कोने में कुआं होते थे। स्वयं पानी भरती, सारा काम घर का अपने हाथ से करती, स्वयं झाड़ू लगाती, बर्तन मांजती। सत्संगी लोग चाहते थे कि वो अपने हाथ से कुछ करें, लेकिन वो जल्दी करने नहीं देती थी। और कपड़े भी धोती, अपने कपड़े, सास ससुर के कपड़े, रसोई बनाती बड़ी पवित्रता से, भगवान की सेवा करती, सास ससुर की सेवा करती, रसोई का भोग लगाती, सास ससुर को भोजन कराने के बाद प्रसाद पाती। लोगों की इच्छा रहती कि उसका एक कण प्रसाद मिल जाए, इतना महान हो चुकी थी वो। कुंवर रानी का सारा जीवन सात्विक था, आदर्श था। और महाराज जब तक उसके सास ससुर जीवित रहे तब तक वो अपनी ससुराल में रही और पूर्ण संयमित जीवन, उसके जीवन में कहीं से भी कोई खोट नहीं आने पाया। घर में रह करके उनकी सेवा करती रही जब तक सास ससुर जीवित रहे। और जब वो लोग खत्म हो गए तब कुंवर रानी ने अपने घर की संपत्ति को गरीबों में बांट दिया, मकान तक दे दिया गरीबों को, खेती बाड़ी धन दौलत सब बांट दिया, जिनको ठीक समझा, गरीब देखा उन्हीं को दिया। उसके बाद वो सब छोड़ करके, बांटने के बाद गांव छोड़ करके श्री वृंदावन धाम में चली आई। और महाराज श्री वृंदावन धाम में कुंवर रानी एक महान परम विरक्त सन्यासिनी की तरह से कठोर तपस्या और भजन में जीवन व्यतीत की। कन्हैया ने यहाँ आने पर दर्शन दिया। पहले भी अनुभव कराते थे ठाकुर जी, जब वो अपने सास ससुर की सेवा करती हुई सत्संग करती थी, बाल स्वरूप बाल सन्यासिनी थी वो, बाल विधवा थी, बाल सन्यासिनी थी, उसके ऊपर कृपा तो प्रभु की वहीं हो चुकी थी।
लेकिन जब प्रभु की कृपा से वो श्री वृंदावन धाम में आई कुंवर रानी, तब तो ठाकुर जी ललक करके मिले, बहुत प्यार से स्नेह दिया कन्हैया ने और कहा, तुम्हारे कठिन तपस्या में, साधु में, साधुता और भजन में जीवन को मैं देख करके बहुत प्रसन्न हुआ। अब तुम्हारे ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है और तुम वृंदावन आ गई, बहुत अच्छा किया। प्रभु के चरणों में ही भजन कीर्तन करती हुई वृंदावन के रज की सेवन और भक्ति का लाभ प्राप्त करती हुई उसने शेष आयु को व्यतीत किया और अंत में भगवत धाम को प्राप्त किया। महान तपस्विनी कुंवर रानी के चरणों में बारंबार प्रणाम। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।